काशी में प्रताप मुकुट नाम का राजा राज्य करता था। उनका वज्रमुकुट नाम का एक लड़का था। एक दिन राजकुमार दीवान के लड़के को साथ लेकर शिकार खिलने जंगल में गया। घूमते घूमते उन्हें तालाब मिला। उसके पानी में कमल खिले थ और हंस किलोल कर रहे थे। किनारों पर घने पेर थे, जिन पर पक्षी चह चहा रहे थे। दोनों मित्र वहां रुख गए और तालाब के पानी में हाथ मूँ धोकर उपर महादेव के मंदिर पर गए। घोडों को उन्होंने मंदिर के बाहर बांध दिया। मंदिर में दर्श राजकुमारी ने उसकी और देखा तो वह उस पर मोहित हो गया। राजकुमारी भी उसकी तरफ देखती रही। फिर उसने खिया क्या की जुड़े में से कमल का फूल निकाला, कान से लगाया, दाट से कुत्रा, पैर के नीचे दबाया और फिर छाती से लगा, अपनी सखि के साथ चली गई। उसके जाने पर राजकुमार निराश हो अपने मित्र के पास आया और सब हाल सुना कर बोला, मैं इस राजकुमारी के बिना नहीं रह सकता, पर मुझे न तो उसका नाम मालूम है, न ठिकाना, वह कैसे मिलेगी, दीवान के लड़के ने कहा, राजकुमा तो उसका मतलब था कि मैं दंतबाट राजा की बेटी हूँ, पाउ से दबाने का अर्थ था कि मेरा नाम पदमावती है और छाती से लगा कर उसने बताया कि तुम मेरे दिल में बस गए हो, इतना सुनना था कि राजकुमार खुशी से फूल उठा, बोला, अब मुझे करनात देश में ले चलो, दोनों मित्र वहां से चल दिये, घूमते फिरते, सेर्क करते, दोनों कई दिन बाद उसी शहर में पहुँचे, राजा के महलों के पास गए तो एक बुलिया अपने द्वार पर बैठी चर्खा कात्ती मिली, उसके पास जाकर दोनों भुणों से उतर जब तक जी में आए, रहो, दोनों वहीं ठहर गए, दिवान के बेटे ने उससे पूछा, माई, तुम क्या करती हो, तुम्हारे घर में कौन कौन है, तुम्हारी गुजर कैसे होती है, बुलिया ने जवाब दिया, बेटा, मेरा ललका राजा की चाक्री में है, मैं राजा क बुलिया को कुछ धन दिया और कहा, माई, कल तुम वहाँ जाओ, तो राजकुमारी से कह देना कि जेट सुधी पंचमी को तुम्हें तालाब पर जो राजकुमार मिला था, वहाँ आ गया है, अगले दिन जब बुलिया राजमहल गई तो उसने राजकुमार का संदेशा उ तब उसके मित्र ने कहा, राजकुमार, आप धबराए नहीं, उसकी बातों को समझें, उसने दसों उंगलिया सफेद चंदन में मारी, इससे उसका मतलब यह है कि अभी दस रोज चांधनी के हैं, उनके बीटने पर मैं अंधेरी रात में मिलूंगी, दस दिन के बाद बुल देया ने आकर सारी बात सुना दी, राजकुमार शोक से व्याकुल हो गया, दीवान के लड़के ने समझाया, इसमें हैरान होने की क्या बात है, उसने कहा है कि मुझे मासिक धर्म हो रहा है, तीन दिन और ठेहरो, तीन दिन बीटने पर बुलिया फिर वहां पहुंची, इस आनी मारे खुशी के राजकुमार उच्छल पड़ा, समय आने पर उसने बुलिया की पोशाक पहनी, इत्र लगाया, हथियार बांधे, दो पहर रात बीटने पर वह महल मेजा पहुंचा और खिलकी में से होकर अंदर पहुंच गया, राजकुमारी वहां तयार खड़ी थी, वह उसे भीतर ले गई, अंदर के हाल देखकर राजकुमार की आखे खुल गई, एक से एक बढ़कर चीजे थी, रात भर राजकुमार राजकुमारी के साथ रहा, जैसे ही दिन निकलने को आया, की उसने उसे छिपा दिया, रात को फिर बाहर निकाल लिया, इस तरह कई दि अचानक एक दिन राजकुमार को अपने मित्र की याद आए, उसे चिंता हुई की पता नहीं, उसका क्या हुआ होगा, उदास देखकर राजकुमारी ने कारण पूछा तो उसने बता दिया, बोला, वह मेरा बड़ा प्यारा दोस्त है, बड़ा चतुर है, उसकी होशियारी नहीं से तो तुम मिली हो, राजकुमारी ने कहा, मैं उसके लिए बड़िया बड़िया भोजन बनवाती हूँ, तुम उसे खिला कर तसल्ली देकर लोटाना, खाना साथ में लेकर राजकुमार अपने मित्र के पास पहुचा, वे महीने भर से मिले नहीं थे, राजकुमार मिलने पर सारा हाल सुना कर कहा कि राजकुमारी को मैंने तुम्हारी चतुराई की सारी बाते बता दी हैं, तभी तो उसने ये भोजन बना कर भेजा है, दीवान का लड़का सोच में पढ़ गया, उसने कहा, ये तुमने अच्छा नहीं किया, राजकुमारी समझ गई कि बुरा लगा। उसने कहा, ऐसी स्त्री से भगवान बचाए। मैं अब उसके पास नहीं जाओंगा। दीवान का बेटा बोला, नहीं, अब ऐसा उपाई करना चाहिए, जिससे हम उसे घर ले चले। आज रात को तुम वहां जाओ। जब राजकुमारी सो जाए तो उसकी बजार में बेचाओ। कोई पकड़े तो कह देना कि मेरी गुरु के पास चलो और उसे यहाँ ले आना। राजकुमार गहने लेकर शहर गया और महल के पास एक सुनार को उन्हें दिखाया। देखते ही सुनार ने उन्हें पहचान लिया और कोतवाल के पास ले गया। दिवान के बेटे ने कहा, महाराज, मैं मसान में काली 14 को डाकिनी मंत्र सिधा कर रहा था कि डाकिनी आए. मैंने उसके गहने उतार लिये और उसकी बाई जांग में त्रिशूल का निशान बना दिया. इतना सुनकर राजा महल में गया और उसने रानी से कहा कि पदमावती की बाई जांग पर देखो की त्रिशूल का निशान तो नहीं है. रानी देखा, तो था. राजा को बड़ा दुख हुआ. बाहर आकर वही योगी को एक और ले जाकर बोला, महाराज धर्मशास्त्र में खोटी स्त्रियों के लिए क्या दंध है? योगी ने जबाब दिया, रा राजकुमार और दिवान का बेटा तो ताक में बैठे ही थे. राजकुमारी को अकेली पाकर साथ ले अपने नगर में लोट आए और आनन से रहने लगे. इतनी बात सुना कर बेताल बोला, राजन, ये बताओ कि पाप किसको लगा है? राजा ने कहा, पाप तो राजा को ल पेड़ पर जा लगका. राजा वापस गया और वेताल को लेकर चल दिया. वेताल बोला, राजन, सुनो, एक कहानी और सुनाता हूं.